हेलो, नमस्कार, जोहार, आप सबों का स्वागत है AtoZ study point channel पर। मैं प्रदीप सर, आज हम क्लास लेके आए हुए हैं gyansetu sugam अधिगम कार्यक्रम हिंदी कार्य पुस्तिका पेज नंबर 29 का अध्ययन करेंगे। तो वीडियो को अंत तक बने रहें, अच्छी तरह से समझें। आपसे मेरा रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर सकते हैं और bell icon की नोटिफिकेशन को ऑन कर सकते हैं। अगर किसी भी प्रकार की कोई परेशानी हो तो कमेंट अवश्य करेंगे। आइए क्लास को शुरू करते हैं। तो आप देख रहे हैं बच्चों, आपके पास क्या दिखाई दे रहा है? यहाँ पर कुछ चित्र दिखाई दे रहे हैं। चित्र के साथ दी गई कविता को पढ़कर उसमें दी गई घटनाक्रम को क्रमबद्ध रूप में लिखना है। तो यहाँ पर देख रहे हैं, डाल पे उल्टे लटके बच्चे। अब ये सब जो लिखा हुआ है इसको बनाते हुए एक कहानी को बनाना है, जो कि इस कहानी को हम बनाए हुए हैं। तो ध्यान से इसको देखिए, क्या कहानी को बनाए हैं, क्या कविता को बनाए हैं, ध्यान से इसको देखिए। डाल पे लटके उल्टे बच्चे, तोड़ रहे थे आम वो कच्चे, लगा पेड़ पर था एक छाता, गिरा टूटकर उस पर पत्ता, उड़ी मक्खियां काली काली, डर गए बच्चों छूटी डाली, बच्चे नीचे गिरे धड़ाम, रह गए लटके कच्चे आम। तो इस तरह से बच्चों देखे इस कविता को बनाए हैं। तो इस तरह से आप दूसरा भी इसमें बना सकते हैं, कोई दिक्कत कोई परेशानी भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आपको अच्छी तरह से बता रहे हैं। आइए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू की चर्चा करें तो टू नंबर में क्या दिया है, ऊपर पढ़ी गई कविता के आधार पर दिए गए वाक्यों को पढ़कर सही और गलत का चिन्ह लगाइए। आप यहाँ पर जो कविता को पढ़े हैं तो सही है या गलत है उस पर आपको टिक लगाना है। तो यहाँ पर देख रहे हैं, आपको बता रहे हैं कविता में पेड़ पर मधुमक्खियों का छत्ता लगा हुआ है, सही है। डरने के कारण बच्चे का हाथ डाले से छूट गई, ये भी सही बात है। बच्चों ने कच्चे आम तोड़ लिए हैं, ये गलत है। कविता का नाम कच्चे आम हो सकता है, ये भी गलत है। कविता का उल्टा पक्का होता है, ये सही है। कहीं कच्चा का उल्टा पक्का होता है, ये सही है। इस तरह से इसको लिखेंगे। अब यहाँ पर देखें तो यहाँ पर दी हुई है कि दिए गए चित्र को देखकर अधूरी कविता को पूरा कीजिए। यहाँ पर क्या लिखा है, नाव लेकर चूहा आया, चींटी और चूजे को बिठाया, पत्ता बांध पतवार बनाई, चींटी रानी थोड़ी घबराई, छप छप करती नाव चली। अब आगे में आपको बढ़ाना है, इससे आगे क्या बढ़ेगा। तो देखिए हम बना के दिए हैं, बारिश के पानी थम गई है, नाव हमारी बन गई है, लहरों के संग संग नाव चली, नाव चली रे नाव चली। आप यह दूसरा भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको हम बना के दिए। इस तरह से कविता ये आपका कंप्लीट हो जाता है। उम्मीद है आज का ये वीडियो, आज का क्लास आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहा होगा। आपने देखे ये पेज नंबर 29 बच्चों आपका कंप्लीट होता है और नेक्स्ट क्लास में फिर मिलेंगे नेक्स्ट पेज के साथ। Thank you for watching my video. आपसे मेरा रिक्वेस्ट है, आप ज़्यादा से ज़्यादा हमें सपोर्ट करें, बच्चे को जोड़ते चलें, ताकि हम नए नए टॉपिक, नए नए क्लास आपके साथ लेके आए हैं, क्योंकि परीक्षा आपका काफ़ी नज़दीक आ चुकी है और आपको अच्छी तरह से पढ़ाई करना है। अगर किसी भी तरह की कोई दिक्कत हो तो कमेंट अवश्य करें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।